हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। जैसा कि आप लोगों को पता है, हम आपके लिए बैक टू बैक क्लासेस लेकर के आ रहे हैं और आज की जो हमारी क्लास होने वाली है वो होगी MA 1st year की Sociology के 2ndsemester के पेपर नंबर 1 पर। पेपर नंबर 1 का ऑलरेडी हमने यूनिट नंबर 1, यूनिट नंबर 2 कंप्लीट करवा दिया है और यूनिट नंबर 3 हम आपका कंप्लीट करवा रहे हैं और जिसमें हमने ऑलरेडी एक क्लास लगा दिया है जिसमें हमने डे 1 नंबर 1 कंप्लीट कर लिया और डे नंबर 2 आज हमारा स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पर विजिट करके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। आने वाली वीडियोस को आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिए। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं। पहले दिन में हमने आपका 2 क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिया था दीर्घ उत्तरीय टाइप क्वेश्चन का। आज हम तीसरे क्वेश्चन से आगे देखते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि जो इनका दिया हुआ चार्ल्स कूले का दिया हुआ जो प्राथमिक समूह का सिद्धांत है वो काफी महत्वपूर्ण है। तो प्राथमिक समूह क्या होता है और इसके अर्थ और प्रकृति के बारे में बात करना है कि इसकी अर्थ और प्रकृति को स्पष्ट करना है कि इस प्राथमिक समूह को प्राथमिक क्यों कहा जाता है, मतलब प्राथमिक समूह के बारे में बेसिकली हमको जानना है। तो देखो, प्राथमिक समूह की अवधारणा से हमारा परिचय सबसे पहले किसने करवाया? चार्ल्स कूले ने सन 1909 में करवाया। समाजशास्त्रीय साहित्य में इस अवधारणा को प्रचलित करने का जो प्रमुख उद्देश्य है वो इसके द्वारा इन समूहों का बोध कराना है जो बच्चे के व्यक्तित्व के निर्माण में तथा व्यक्ति को आंतरिक संतुष्टि प्रदान करने का आधार बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए आप समझ सकते हो कि बच्चा सर्वप्रथम अपने परिवार में जन्म लेता है, होता है कि नहीं होता है। उसके बाद यह परिवार उसके जीवन के लिए प्राथमिक है और वह इस अर्थ में भी परिवार का अत्यधिक घनिष्ठ प्रभाव उस बच्चे के व्यक्तित्व के विकास पर पड़ता है। और परिवार में बच्चा अपने को कुछ अन्य लोगों से घनिष्ठ रूप से संबंधित पाता है और उन्हीं के संपर्क में आकर के वो सामाजिक गुण धीरे-धीरे ग्रहण करने लगता है। प्राथमिक समूह की वास्तविक प्रकृति निम्नलिखित रूप में विवेचना की जा सकती है और उसको हम समझ सकते हैं कि आखिर प्राथमिक समूह होता क्या है। तो देखो, अगर प्राथमिक समूह के अर्थ के बारे में बात किया जाए, meaning and nature of primary group का, तो प्राथमिक समूह का अर्थ इस अवधारणा के प्रतिपादक चार्ल्स कूलो के, जो चार्ल्स कूले हैं, सॉरी कूले के शब्दों में अगर हम समझना चाहें तो ज्यादा स्पष्ट रूप से आप समझ सकते हो। इन्होंने लिखा हुआ चार्ल्स कूले ने कि प्राथमिक समूह से मेरा तात्पर्य उन समूहों से है जिनकी विशेषता आमने सामने का घनिष्ठ संबंध या सहयोग है। यानी कि क्या है कि आमने सामने मतलब एकदम सा एक दूसरे के साथ हम रहते होंगे तभी तो हम आमने सामने हो पाएंगे। और इस प्रकार के समूह अनेक अर्थों में प्राथमिक होते हैं और वह भी मुख्यतः इस अर्थ में कि व्यक्ति के सामाजिक स्वभाव व आदर्शों के निर्माण में वो मूलभूत होते हैं। तो इस आधार पर हम उनको प्राथमिक कह सकते हैं, मतलब कि जिनके साथ हम ज़्यादा मैक्सिमम टाइम अपना व्यतीत करते हैं और जो हमारे सामने ही होते हैं। कूले ने आगे लिखा है कि प्राथमिक समूह वास्तव में आमने सामने का समूह होता है जिसके सदस्यों में अत्यधिक घनिष्ठ और सहयोगी संबंध, सहानुभूति, सद्भावना देखने को मिलती है। मूल्यों, उद्देश्यों और आदर्शों की समानता के कारण सदस्य का व्यक्ति समूह के व्यक्तित्व में इस प्रकार घुल मिल जाता है कि मैं मैं का चक्कर ही समाप्त हो जाता है और यह पूर्णतः हम का जन्म हो जाता है। यानी कि जहां पर प्राथमिक समूह होता है वहां पर मैं की जो कॉन्सेप्ट है वो धीरे-धीरे कम होकर के हम का कॉन्सेप्ट आ जाता है कि जो भी कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं, मैं कर रहा हूं ऐसा नहीं, या मेरे लिए ठीक है नहीं, हमारे लिए अच्छा है, हमारा परिवार है, हमारी फैमिली है। तो एक फैमिली में ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं।
कि हाँ ये हमने किया हुआ है या कुछ भी चीज़ अचीवमेंट हुई फैमिली की तो हमारा है। तो ये जो भावना है ये कहीं ना कहीं प्राथमिक समूह में हमें देखने को मिलती है और इसी से सहानुभूति तथा पारस्परिक एकता की भावना पनपती है। व्यक्ति सब लोगों की भावनाओं को दृष्टि में रखते हुए प्राथमिक समूहों का सदस्य बना रहता है और उन्हीं भावनाओं में अपनी इच्छाओं के मुख्य उद्देश्यों को पूर्ण होता देखता है। अर्थात वो प्राथमिक समूह के अन्य सदस्यों के सुख दुख को ही अपना सुख मानता है कि परिवार अगर अच्छा कर रहा है, परिवार अगर सुखी हो रहा है तो मतलब हम सुखी हो रहे हैं, परिवार को दुख हो रहा है मतलब हमें दुख हो रहा है। तो कहीं ना कहीं उसके सुख दुख हर एक चीज को व्यक्ति क्या करता है, अपना समझता है। तो प्राथमिक समूह इस तरीके का कनेक्शन को कहते हैं। तो इस प्रकार प्राथमिक समूह जो है वो सीमित सदस्यों का आमने सामने तथा अनेक जो अत्यंत घनिष्ठ संबंध है ऐसा समूह है जिसमें कि उद्देश्य की समानता, सहानुभूति, सद्भावना और सहयोग ये सारी चीजें एक जैसी पाई जाती हैं। चार्ल्स कूले ने सबसे महत्वपूर्ण तीन प्राथमिक समूहों का उल्लेख किया हुआ है कि चार्ल्स कूले ने बताया हुआ है कि तीन सबसे प्राथमिक या सबसे प्रमुख प्राथमिक समूह है वो कौन से हैं। पहला है व्यक्ति का परिवार, दूसरा है बच्चों के लिए जो जिन साथियों के साथ वो खेलते हैं, जिन दोस्तों के साथ वो खेलते हैं उन साथियों का समूह, और तीसरा है पड़ोस या वयस्कों का समूह जो है सामूहिक समूह। तो उपर्युक्त ये प्राथमिक समूह दो कारण से महत्वपूर्ण है। पहला तो यह कि ये समूह सार्वभौमिक होते हैं, अर्थात सभी समाजों में पाए जाते हैं, सभी युगों में पाए जाते हैं। और दूसरा यह कि ये समूह व्यक्ति के व्यक्ति व्यक्तित्व के निर्माण में अपना पहला और आधारभूत प्रभाव डालते हैं। व्यक्ति का परिवार, उस वो जिन लोगों के साथ, जिन बच्चों के साथ खेलता है वो, और उसके आस पड़ोस। तो ये चीज़ें डायरेक्टली बच्चे पर या किसी पर्सन पर इंपैक्ट डालती है, प्रभाव डालती है। तो ये प्राथमिक समूह हो गया। प्राथमिक समूह को प्राथमिक क्यों कहते हैं? कई बार ये क्वेश्चन आपसे आ जाता है कि why are primary groups are primary. तो अपनी उपर्युक्त परिभाषा में ही कूले ने स्पष्ट रूप से लिखा है कि प्राथमिक समूहों को अनेक कारणों से प्राथमिक कहा जा सकता है, परंतु जो मुख्य कारण है वो यह है कि व्यक्ति के सामाजिक स्वभाव और आदर्शों के निर्माण में ये मौलिक या आधारभूत होते हैं। और इन समूहों समूहों को प्राथमिक इसलिए कहा जाता है कि समय तथा महत्व दोनों को देखते हुए ये सबसे पहले आते हैं। जैसे परिवार जो है वो सबसे पहले बच्चे को मिलता है, जैसे ही वो जन्म लेता है उसको परिवार मिल जाता है। थोड़ा सा बड़ा हुआ खेलने लगा तो उसके खेलने वाले बच्चों का समूह मिल गया, थोड़ा सा बड़ा हुआ तो अपने आसपास के लोगों को देख लिया। तो ये जो है प्राथमिक रूप से मतलब सबसे पहले इन चीजों से बच्चा इंटरेक्ट कर रहा होता है, तो इसलिए इसको प्राथमिक समूह कह दिया जाता है। शिशुकाल और बाल्यावस्था के प्रारंभिक काल में इन्हीं प्राथमिक समूहों में मानव शिशु को कुछ वर्ष बिताने पड़ते हैं और समय के दृष्टिगोचर से भी ये वर्ष मानव शिशु के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण साल होते हैं। और बच्चे का बनना या मिट जाना इन्हीं प्राथमिक समूहों पर निर्भर करता है कि जिसका प्राथमिक समूह जितना बेस्ट होगा उसकी लाइफ उतनी ही निखर करके बाहर आएगी। क्योंकि बच्चा जब पैदा होता है तो वो अन्य पशुओं या जीवित प्राणियों की तरह केवल तत्काल स्वतंत्र और स्वावलंबी नहीं हो जाता है। इसी कारण जन्म के बाद कुछ वर्षों तक परिवार नामक जो प्राथमिक समूह है इसका जो है घनिष्ठ निरंतर देखरेख के बिना व्यक्ति जीवित नहीं रह सकता है। तो इस कारण भी प्राथमिक समूह को प्राथमिकता दी गई है। और इतना ही नहीं बल्कि व्यक्ति के व्यक्तित्व के निर्माण के दृष्टिकोण से इन समूहों का महत्व कुछ कम नहीं है। परिवार ही समाजीकरण की प्रक्रिया में सबसे महत्वपूर्ण प्रथम समूह होता है और यही बच्चा बोलना, चलना, खाना पीना, आचार व्यवहार और सहानुभूति, सहयोग सारी चीजें इसी टाइम पीरियड पे प्रदर्शित करता है और यहीं से सीखता है। यह प्राथमिक समूह परिवार से ही उस बच्चे को उसके व्यक्तित्व के निर्माण का प्राथमिक आधार प्रदान करता है। और इसी प्रकार खेल के साथी समूह नामक जो प्राथमिक समूह है उसमें बच्चा सबसे पहले अपनी सामाजिक भावनाओं को बाहरी दुनिया के साथ क्या करता है, अभिव्यक्ति करता है, अपनी सृजनात्मकता जो उसके अंदर भावनाएँ हैं वो दूसरों से इंटरेक्ट कर पाता है पहली बार। अदरवाइज जो अपने परिवार में ही रहता है तो जब बाहर निकलता है तो अपने दोस्तों के समूह जो है उसमें उसमें पहली बार बाहरी दुनिया के साथ वो इंटरेक्ट कर रहा होता है और परिवार के लोगों के बाहर दूसरे के अनुकूलन करना सीखता है। और कुछ विद्वानों का यह दावा है कि बच्चे के व्यक्तित्व का संगठन या विघटन, बनना या बिगड़ना खेल के साथी समूहों पर बहुत ज्यादा निर्भर करता है। बुरी संगत और बुरे संग साथी बच्चे को नरक की दिशा पर ले जाते हैं और इस दृष्टि से भी प्राथमिक समूह को प्राथमिकता माना जाता है और माना भी ऐसा जाता है वो व्यक्ति के व्यक्तित्व के सामाजिक गुणों को भरने में प्राथमिक होते हैं और इन्हीं कारणों से व्यक्ति पशुता से मानवता की ओर बढ़ता है। यदि ये प्राथमिक समूह अपने स्वस्थ रूप में नहीं होते हैं तो व्यक्ति के व्यक्तित्व का संपूर्ण या ढांचा जो है वो पूरी तरह से चकनाचूर हो जाता है, वो बढ़ नहीं पाता है। वो बाल अपराधी, अपराधी या दुराचारी कुछ भी बन सकता है। अतः इस संबंध में और अधिक कुछ कहने की जरूरत नहीं है, बल्कि उपर्युक्त कारण ही जो है समूहों के प्राथमिक मान लेने के लिए काफी पर्याप्त है कि हाँ ये समूह प्राथमिक है, क्योंकि इन्होंने सबसे पहले बच्चे के व्यक्तित्व के बारे में, बच्चे को उसके बारे में, बच्चे के अंदर क्या फीलिंग्स आनी चाहिए या उसको किस तरीके से बिहेव करना चाहिए, किस तरीके से समाजीकरण होना चाहिए, ये सारा कुछ कहीं ना कहीं उसका चलना फिरना, खाना पीना, आचार व्यवहार, सब कुछ बोलना चलना, सारा कुछ कहीं ना कहीं प्राथमिक समूहों से वो व्यक्ति ग्रहण करता है, वो बच्चा ग्रहण कर रहा होता है। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने दिख रहा है फोर्थ नंबर की प्राथमिक समूह की आखिर विशेषता क्या है। प्राथमिक समूह क्या था यहां पर हमने देख लिया कि आखिर प्राथमिक समूह क्या है, इसके अर्थ और प्रकृति देख लिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में जो आपको पढ़ना है वो इसकी विशेषता के बारे में पढ़ना है कि आखिर प्राथमिक समूह की विशेषता क्या है। तो देखो, यद्यप चार्ल्स कूले ने प्राथमिक समूह के लिए आमने सामने के संबंधों पर ज्यादा जोर दिया है कि जो आमने सामने रहे या मतलब पास पास रहे तो प्राथमिक समूह है, लेकिन इन्होंने ऐसे संबंधों की विस्तृत विवेचना भी प्रस्तुत नहीं किया है। प्रोफेसर जो किंग्सले डेविस है उन्होंने जो है प्राथमिक समूह के निर्माण के लिए तीन आवश्यक भौतिक दशाओं का उल्लेख किया है जो निम्नलिखित है। पहले कहा है उन्होंने कि शारीरिक समीपता यानी कि फिजिकल प्रॉक्सिमिटी, यानी कि जितना आप फिजिकली किसी के साथ रह, रहेंगे वो प्राथमिक समूह में आ जाएगा। प्राथमिक समूह के लिए प्रोफेसर डेविस जो है शारीरिक समीपता को महत्व देते हैं ताकि व्यक्तियों के घनिष्ठ संबंध स्थापित हो सकें। व्यक्ति के एक दूसरे के निकट होने, साथ साथ उठने बैठने, खाने पीने, साथ पढ़ने तथा बातचीत करने में उसके विचारों और भावनाओं का सरलता से आदान प्रदान हो जाता है और निकट संपर्क में व्यक्ति जो व्यक्तियों से परिचय परिचय भी बढ़ता है और एक दूसरे के प्रति आदर, सहानुभूति, सहयोग, ये सारी चीज़ें पनपती है जब हम आप साथ में रहते हैं, साथ में जीते हैं। तो प्राथमिक संबंध के लिए प्रति जो है केवल शारीरिक समीपता ही काफ़ी नहीं है। रेल के कुछ डिब्बे में अथवा किसी बस में बहुत से यात्री एक साथ यात्रा करते हैं, परंतु वे एक प्राथमिक समूह के सदस्य नहीं माने जाते हैं। मतलब कि कोई ऐसा नहीं है कि आप शारीरिक समीपता, मतलब कोई आपके पास आकर के बैठ गया तो आप वो आपके प्राथमिक समूह में हो गया, नहीं। जैसे रेल का कोई डिब्बा उसमें आप यात्रा कर रहे हो, कोई आपके साथ मिल गया, या बस में आप यात्रा कर रहे हो, कोई आपके सीट पर बैठ गया, तो वो आपका प्राथमिक समूह के अंतर्गत नहीं आ सकता है। इसी प्रकार मेले में जो अनेक लोग शारीरिक निकटता पाई जाती है उसे भी प्राथमिक समूह नहीं समझा जाता। इसका कारण यह है कि इन लोगों में प्राथमिक संबंध स्थापित नहीं हो पाता, इन संबंधों में घनिष्ठता का अभाव रहता है। एक दूसरे के निकट होते हुए भी लोगों के संबंधों में मानसिक दृष्टि से निकटता नहीं होती है। तो कहीं ना कहीं शारीरिक निकटता इसके साथ साथ मानसिक निकटता भी बहुत जरूरी है। शारीरिक निकटता प्राथमिक समूह के निर्माण को अवसर प्रदान करता है, लेकिन अवसर का लाभ उठाना संभव हो सकेगा या नहीं, यह परिस्थिति डिपेंड करती है। यह परिस्थिति संस्कृति द्वारा परिभाषित होती है। तो इस तरीके से पहले चीज उन्होंने कहा शारीरिक निकटता। दूसरा है इन्होंने कहा जो चीज है वो कहा कि जो है संबंधों की अवधि, कि कितनी है संबंधों की, यहाँ नंबरिंग पे गलती हो गई है, दूसरा है और ये तीसरा है संबंधों की अवधि, ड्यूरेशन ऑफ रिलेशनशिप, यानी कि संबंधों की अवधि का घनिष्ठता के साथ साथ सीधा सीधा संबंध है। संबंधों का काल जितना लंबा होगा साधारणतः उतनी ही अधिक मात्रा में घनिष्ठता बढ़ने की संभावना रहती है। संबंधों में घनिष्ठता का होना प्राथमिक समूह की स्थापना के लिए आवश्यक है। निरंतर व्यवहार से ही जो है सदस्यों में एक दूसरे के प्रति विश्वास और आत्मीयता का भाव पैदा हो सकता है, जो संबंधों को घनिष्ठ बनाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर संबंध घनिष्ठ बनाना है तो उसमें एक टाइम देना इंपॉर्टेंट है। जब तक आप थोड़ा सा टाइम नहीं दोगे तब तक आपके अंदर वो ट्रस्ट, वो वैल्यूज डेवलप नहीं हो सकती, वो भरोसा या वो आत्मीयता नहीं आ सकती है। तो शारीरिक समीपता होनी चाहिए और कुछ अवधि के लिए, कुछ टाइम के लिए साथ होने चाहिए। तीसरा है उद्देश्यों की समानता। एक प्राथमिक समूह में सदस्यों की जो इच्छाएं, प्रवृत्ति प्रायः समान होती है और इसी कारण वो साथ साथ रहते हुए सम्मान, समान जो उद्देश्य है उसकी प्राप्ति का प्रयत्न करते हैं। वे संसार को एक दृष्टि से देखते हैं। दो मित्रों में प्रायः एक ही दृष्टिकोण पाए जाते हैं। प्राथमिक समूह में प्रत्येक सदस्य दूसरे के हित को ही अपना उद्देश्य बना लेता है और इस प्रकार प्रत्येक दूसरों के हित में काम करता है। यहाँ एक उद्देश्य दूसरे के उद्देश्य बन जाता है, एक का उद्देश्य दूसरे का उद्देश्य बन जाता है। उदाहरण के लिए एक माता अपने बच्चे का पालन पोषण करते हुए अपने स्वयं के स्वास्थ्य की भी चिंता नहीं करती है और कई बार अपना स्वास्थ्य तक बिगाड़ लेती है। उसका ऐसा करने का कारण यह है कि बच्चे के सुख दुख को वो अपना सुख दुख मानती है, क्योंकि बच्चे के साथ उसका जो सहानुभूतिपूर्ण संबंध है ना, वो यहाँ एक दूसरे के उद्देश्य को पूर्ण एकीकरण पाया जाता है। संबंध की इस विशेषता को व्यक्त करते, करने की दृष्टि से परिवार एक काफी महत्वपूर्ण उदाहरण है जिसके माध्यम से हम ये चीजों को समझ सकते हैं। तो उद्देश्यों की जो समानता है, इसके कारण प्राथमिक समूह के सदस्यों में हम की भावना बड़ी तेजी से बढ़ रही होती है।
और यहाँ सदस्यों के जो व्यक्तित्व है, समूह व्यक्तित्व समूह में विलीन हो जाते हैं, यानी कि व्यक्तिगत जो उनकी चीजें हैं वो समूह में हो जाती है और उनमें से एक जो कुछ अनुभव करता है वैसा ही दूसरा भी अनुभव करने के लिए प्रवृत्त हो जाता है। और ऐसे समूह में कोई भी सदस्य अपने हित का त्याग नहीं करता, बल्कि वास्तविकता यह है कि दूसरों के हित को ही वो अपना हित बना लेते हैं। अगली चीज है आपका संबंध स्वयं साध्य होते हैं, यानी कि relationship is end in itself, यानी कि प्राथमिक समूह में संबंध किसी स्वार्थ अथवा किसी उद्देश्य की पूर्ति के साधन के रूप में नहीं होते हैं। यहाँ संबंध स्वयं ही अपने आप में साध्य या टारगेट होते हैं कि हाँ बस ये पर्सन है मेरी लाइफ में और इस पर्सन को कुछ भी नहीं होना चाहिए, इसके लिए चाहे जो कुछ हो जाए दैट डजेंट मैटर। तो प्राथमिक संबंधों में इतनी घनिष्ठता पाई जाती है कि ऐसे संबंधों में बंधने वाला व्यक्ति एक दूसरे के बिना रहना प्रायः कठिन समझते हैं। मित्रों में एक छोटे समूह अथवा एक परिवार में सदस्यों के जो आपसी संबंध ही अपने आप में काफी महत्वपूर्ण होते हैं। ये संबंध स्वयं ही साध्य होते हैं, किसी उद्देश्य की पूर्ति का साधन मात्र नहीं होते हैं। प्राथमिक समूह की जो सदस्यता है इसलिए ग्रहण नहीं की जाती कि उससे आपको कोई लाभ होगा या आपका कोई स्वार्थ पूरा होगा। ऐसे समूहों का उद्देश्य तो प्राथमिक संबंध स्थापित करना होता है। और इस संबंध में डेविस ने लिखा है कि यह संबंध संविदा, आर्थिक लाभ अथवा राजनीतिक उद्देश्य से प्रभावित नहीं होते, बल्कि व्यक्तिगत, आत्मिक, भावात्मक होकर के अपने आप में ही पूर्ण होते हैं। मतलब इसको किसी उद्देश्य की जरूरत नहीं है कि इससे पैसा मिलेगा, रुपया मिलेगा या कहीं हमारी राजनीतिक उद्देश्य पूरे होंगे, नहीं। एक फैमिली में अगर आपने जन्म ले लिया तो आपकी फैमिली वो आपकी होती है, उसके लिए आर्थिक स्थिति क्या है, क्या लाभ होगा, क्या नहीं होगा, ये चीजें सोचने वाली ही नहीं होती है उस चीज में। तो इस तरीके के जो संबंध बनते हैं उनको हम कहते हैं प्राथमिक समूह वाले संबंध। संबंध व्यक्तिगत होते हैं, यानी कि प्राथमिक समूहों में पाए जाने वाले जो संबंध है वो व्यक्तिगत प्रकार के होते हैं। इनका तात्पर्य यह है कि समूहों में प्रत्येक व्यक्ति का अन्य लोगों में व्यक्तियों के रूप में रुचि होती है। माता पिता तथा बच्चों में, भाई बहन, भाई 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 में, भाई बहन में तथा मित्रों में एक व्यक्तिगत संबंध होता है और यह संबंध हस्तांतरित नहीं किया जा सकता। यानी कि जो आपका मित्र है वो आपका मित्र है, जरूरी नहीं है कि वो जो आपका मित्र है वो आपकी फैमिली भी उसको उसी तरीके से ट्रीट करेगी, नहीं। तो हर किसी में अपना अपना उसका व्यक्तिगत संबंध होता है कि आपकी बहन की कोई सहेली है तो वो उसकी है, आपका उसके साथ उतना अटैचमेंट होना इट नॉट नेसेसरी, लेकिन आपका आपकी सिस्टर या आपका आपके ब्रदर के साथ वो अटैचमेंट जो है वो तो स्वभावतः होता ही है। तो इस तरीके से कहा गया है कि ये संबंध हस्तांतरित नहीं किया जा सकता कि जो मेरा संबंध है तो किसी और का भी वैसे ही रिलेशन बन सके। तो मित्र अथवा माता-पिता का स्थान कोई अन्य व्यक्ति नहीं ले सकता है। किसी भी मृत्यु हो जाने पर ऐसे संबंध स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं। ऐसे संबंधों में एक के स्थान पर दूसरे को नहीं रखा जा सकता। प्रोफेसर डेविस ने बतलाया है कि एक नवीन व्यक्तिगत संबंध स्थापित किया जा सकता है, एक पुराना व्यक्तिगत संबंध समाप्त किया जा सकता है। संभवतः वह चालक शक्ति जिससे संबंध को प्रारंभ कराया है दूसरे को प्रेरणा दे सकती है, लेकिन एक ही संबंध में एक व्यक्ति के स्थान पर दूसरे की प्रतिस्थापना नहीं किया जा सकता।
इसके विपरीत एक व्यक्ति से दूसरे को हस्तांतरित किया जा सकने वाला संबंध जो है वो अव्यक्तिक संबंध होता है। जैसे एक school हो गया, दफ्तर हो गया, फैक्ट्री में काम करने वाले लोग हो गए, उनमें जो संबंध है वो अव्यक्तिक है। एक व्यक्ति जाता है तो दूसरा व्यक्ति उसका जगह आसानी से ले लेता है। तो हम ग्राहक के रूप में कोई भी वस्तु किसी भी दुकान से खरीद सकते हैं, हमारे लिए वस्तु का महत्व है ना कि दुकानदार का। लेकिन व्यक्तिगत संबंध में व्यक्ति का व्यक्ति के रूप में महत्व पाया जाता है, यहाँ किसी भी स्थान को दूसरा व्यक्ति कोई नहीं ले सकता है। तो इस तरीके की चीजें हैं और ये संबंध संपूर्ण होते हैं अपने आप में। The relationship is all inclusive, यानी कि प्राथमिक संबंध में संपूर्णता का गुण पाया जाता है। ऐसे संबंध में व्यक्ति संबंध में व्यक्ति के जीवन का केवल एक पहलू नहीं होता है, बल्कि व्यक्ति अपनी संपूर्णता के साथ उसमें भाग लेता है। और प्राथमिक समूह में बंधने वाले व्यक्ति दीर्घकाल से चले आ रहे परिचय या घनिष्ठ संपर्क के कारण एक दूसरे को पूरी तरह जानते हैं। एक डॉक्टर का मरीज के साथ तथा शिक्षक का अपने शिक्षार्थी के साथ पाया जाने वाला संबंध जीवन के एक पहलू में संबंधित संबंध है। डॉक्टर मरीज को बीमारी से मुक्त कराना तथा शिक्षक जो है वो विद्यार्थी को शिक्षित करना चाहता है। इन संबंधों में जो है संपूर्णता नहीं पाई जाती है, परंतु एक मित्र दूसरे मित्र के जीवन में किसी एक पक्ष से संबंधित नहीं होता है, बल्कि वो उसके पूरे संपूर्ण जीवन में रुचि रखता है। लेकिन जो टीचर हो गया वो बस शिक्षा तक हो गया, या डॉक्टर हो गया तो जब तक मरीज मरीज को वो बीमारी है तब तक हो गया, लेकिन जो एक मित्र है वो पूरी लाइफ उसके साथ हो, होगा। तो उनकी शिक्षा, स्वास्थ्य, विवाह, परिवार, पारिवारिक जीवन हो गया, वैवाहिक जीवन हो गया, मतलब हर एक एस्पेक्ट में वो कहीं ना कहीं कनेक्टेड होगा, तो संपूर्णता पाई जाती है। तो प्राथमिक संबंधों की महत्वपूर्ण विशेषता संबंधों की ही पूर्णता में होती है। जहां ऐसे संबंध पाए जाते हैं जहां व्यक्ति एक दूसरे के जीवन में प्रवेश कर लेता है। नेक्स्ट है आपका प्राथमिक समूह की विशेषता, वो है संबंध का स्वतः विकास। यानी कि प्राथमिक जो संबंध होते हैं स्वतः जो है स्वाभाविक रूप से बनते हैं, इनके लिए किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं डाला जा सकता। कोई किसी का मित्र बनाने, किसी से प्रेम करने, किसी के प्रति स्नेह या श्रद्धा रखने का बाध्य नहीं कर सकता है। प्राथमिक संबंध को ऐच्छिक प्रकार के होते हैं, किसी के उकसाने ऐसे संबंध स्थापित नहीं होते हैं। ये संबंध तो व्यक्ति की स्वयं की इच्छा से बनते हैं और स्वतः ही ये क्या होते हैं, विकसित होते हैं। अगली चीज है प्राथमिक संबंधों की नियंत्रण शक्ति। संबंधों की संपूर्णता और घनिष्ठता के कारण व्यक्ति का जो अस्तित्व है वो साधारणतः प्राथमिक समूहों में विलीन हो जाता है। प्राथमिक संबंधों के कारण व्यक्ति एक दूसरे के साथ ऐसा बंधा होता है कि वह कोई ऐसा काम नहीं करना चाहता जो समूह के अन्य सदस्यों के लिए कष्टदायी हो या जिसमें आदर्श प्रतिमानों की अवहेलना हो रही हो। यानी कि कई बार क्या होता है कि आप कुछ करना भी चाहते हो, लेकिन अगर उससे आपकी फैमिली रिस्क में जा रही है, किसी को या फिर आपके फ्रेंड को कुछ हो सकता है, तो फिर वो काम नहीं करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो हम एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं कि कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिससे हमारे जो प्राथमिक समूह के सदस्य हैं उनको कोई प्रॉब्लम हो, कोई दिक्कत आए। तो प्राथमिक संबंधों के कारण ही परिवार या मित्र समूह अपने सदस्यों के व्यवहार सरलता से नियंत्रित कर पाता है। यानी कि कुछ भी चीज़ें हो गई तो कोई भी चीज़ अगर आप करना चाहते हो या कुछ भी अगर आप कर रहे हो और आपके जो प्राथमिक समूह है, चाहे आपकी फैमिली होगी, आपकी फ्रेंड सर्कल होगी, अगर उन्होंने इमोशनली आपसे बात कर लिया तो वो चीज़ें आप करना छोड़ देते हो। तो कहीं ना कहीं एक नियंत्रण होता है जो कि नियंत्रण ना होते हुए भी, यानी कानूनी नियंत्रण ना होते हुए भी वो कानून से ज़्यादा भी आप पर नियंत्रित करते हैं। तो व्यक्ति राज्य के कानूनों की तो अवहेलना कर सकता है, लेकिन अपने प्राथमिक समूह के आदर्श नियमों को नहीं तोड़ पाता है। और इस प्रकार प्राथमिक समूह अपने सदस्यों के आचार विचार इन सभी का पूरी तरह से क्या करता है, नियंत्रण रखता है। तो यह है प्राथमिक समूह की अपनी कुछ विशेषताएं कि प्राथमिक समूह ऐसे होते हैं और इन इन कनेक्शंस के साथ वो जुड़े हुए रहते हैं। तो अब हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे अगले वीडियो में डे नंबर थ्री में। तो इसमें भी हमने दो क्वेश्चन कंप्लीट किया, आपका थर्ड एंड फोर्थ नंबर का क्वेश्चन। थर्ड नंबर क्वेश्चन में हमने देखा कि प्राथमिक समूह क्या होता है, इसके विषय कार्य क्या है, उसका अर्थ क्या है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में देखा हमने प्राथमिक समूह की विशेषताएं क्या है। ओके, तो आगे आने वाली वीडियोस में और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि हम कवर करने वाले हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन हिट कर लीजिए और आने वाली वीडियोज का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, bye bye.